यंग स्किन, हेल्दी स्किन हर किसी की चाहत होती है और इसको करने के लिए हम बहुत सारे पैसे सैलून्स में, पार्लर्स में जाके खर्च करके आते हैं। आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन वाली रेमेडी जो कि है 3 स्टेप की। ये anti aging से भरपूर है, चेहरे के ऊपर ब्लीचिंग का इफेक्ट भी देगी और चेहरे के ऊपर अगर pigmentation, एक्ने के बहुत सारे निशान हैं उन सबको ये दूर हटाने वाली है। सामान कोई बहुत ज्यादा नहीं लगने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रेखा सिंह और देखिए इस तरह से ये जो रेमेडी मैं लेके आई हूँ इसका जो बेस है वो होने वाला है दही। दही के साथ ही हम बनाने वाले हैं सबसे पहला हमारा आज का क्लिनजर। क्लिनजर कैसे बनाना है ये आपको देखना है। हमने लेना है 1 चम्मच दही और उसमें हम डालेंगे ये जो आलू के लच्छे आपको दिख रहे हैं, मैंने इनको साइड में किया और ये हमने लिया है आलू का जूस। आलू के जूस में पाया जाता है विटामिन, विटामिन सी से भरपूर, जो हमारे चेहरे के दाग धब्बों को बहुत आसानी से हटाता है। ये एक नेचुरल ब्लीचिंग का काम करता है क्योंकि इसमें होता है ब्लीचिंग एजेंट जो हमारे चेहरे के दाग धब्बों को हटा के हमारी स्किन को बहुत बढ़िया से साफ करने का काम करता है, डीप से डीप क्लीनिंग करता है। और साथ में क्योंकि हमने दही इसमें ऐड किया है तो ये एक पावरफुल क्लींजर हमारा तैयार है। इसको आपको पहले अपने फेस पे अच्छे से लगाना है, किसी कॉटन की हेल्प से लगा लीजिए, कपड़े की हेल्प से लगा लीजिए, अच्छे से लगना चाहिए और मसाज भी होनी चाहिए। 3 से 4 मिनट की बढ़िया वाली मसाज आप दे दीजिए अपने चेहरे को। पहले ही स्टेप में आपको अपना चेहरा इतना ज्यादा क्लीन लगेगा। इस स्टेप में आप अपने pigmentation के ऊपर काम कर रहे हैं, अपने फेस के दाग धब्बों को भी हटा रहे हैं, साथ ही साथ ये ब्लीचिंग भी कर रहा है आपके चेहरे को। बस उसके बाद में आपको क्या करना है, आपको करना है मेरे चैनल को लाइक, अभी तक नहीं किया है तो कर लीजिए, सब्सक्राइब भी कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं, हमने इसको पोंछ लेना है, वॉश नहीं करना है, पोंछना है क्योंकि आगे के स्टेप्स भी इसके साथ ही जुड़े हुए हैं। हमने आगे बनाना है एक ऐसा स्क्रब जो ना सिर्फ scrubbing का काम करेगा, साथ में ब्लीचिंग का भी काम करेगा। स्क्रब करने से ये होता है कि हमारे चेहरे के जितने भी दाग धब्बे होते हैं वो तो हटते ही हैं, लेकिन हमारे चेहरे की जो ब्ली-, अ, वाइट हेड ब्लैक हेड होते हैं वो भी बहुत आसानी से हटते हैं। तो इसके लिए हमने सबसे पहले जो लिया है वो लिया है मसूर दाल का पाउडर, मतलब कि जो रेड कलर की लेंटिल पल्स पर्ल आती है, जो दाल आती है ना, वो आपको लेना है जी, ठीक है। बहुत लोग पूछते हैं कौन सी दाल लें, कौन सी दाल लें, लाल वाली मसूर दाल बहुत सुंदर होती है, वो आपको लेना है। और इसमें आपने ऐड करना है 1 चम्मच वही आलू का जो हमने कद्दूकस किया हुआ लच्छे थे वो लेने हैं आपको। और साथ में मैंने इसमें लिया है 1 चम्मच बीट रूट के भी लच्छे। देखिए ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास बीट रूट नहीं है फ्रेश तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। और इसमें मैंने डाला है लास्ट में 1 चम्मच दही, जो कि मैंने आपसे कहा ही था दही से ही इसका बेस बना हुआ है। ये एक वर्ल्ड की बेस्ट स्क्रब प्लस ब्लीचिंग है जो आपके चेहरे के ऊपर से दाग धब्बों को हटाएगा। आपके चेहरे के ऊपर pigmentation के अगर निशान बहुत ज्यादा बनते हैं, वो ब्राउन ब्राउन स्पॉट्स होते हैं ना, कई लोगों के भूरे भूरे स्पॉट्स हो जाते हैं फेस के ऊपर, हाँ जी वही वाले, आप समझ रहे हैं सही से, यही वाले स्पॉट्स को ये ब्लीच और जो स्क्रब है ये खत्म करेगा। इसके रेगुलर यूज को अगर आप करते हैं, इसको रेगुलर अगर आप यूज करते हैं वीक में 2 से 3 बार, आप अपने चेहरे को बहुत बढ़िया नरिशमेंट प्रोवाइड करते हैं। देखिए सारी चीजें ऐसी हैं जो हमारी स्किन इनको बहुत अच्छे से पहचानती है, खाती है।
जैसे हम खाना खाते हैं ऐसे हमारी स्किन जो है ना वो इन चीज़ों को खाती है और ये इतने ज़्यादा यूजफुल होते हैं कि लिटरली हम इनको खा सकते हैं। अगर हम इसमें असेंशियल ऑयल ना डालें तो हम इनको खा भी सकते हैं। इसमें दाल है, इसमें दही है, इसमें आलू का जूस है, इसमें बीट रूट है। तो आलू का जूस चलिए कच्चा नहीं खाते हैं, लेकिन जो भी है ये चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम खाते हैं, पका के चाहे खाएं चाहे रॉ फॉर्म में खाएं। इसको क्या करना है, आपने 5 से 7 मिनट की टाइम लेके करिएगा, 5 से 7 मिनट आपने मसाज करनी है। देखिए पार्लर में आप जाते हैं, एक एक घंटा वहां दे के आते हैं, दो दो चार चार हजार फूक के आते हैं, फिर उसके बाद में हफ्ते भर में वापस वही रिजल्ट आ जाता है। तो बेटर है कि इन चीज़ों को अगर आप घर पर बैठ के आराम से अपनी स्किन को पैम्पर करते हैं, ये बहुत अच्छा काम देती है। लिप्स के ऊपर स्क्रब करना कभी नहीं भूलना दोस्तों, क्योंकि लिप्स के ऊपर डेड स्किन बहुत ज़्यादा बनती है। हम scrubbing जब करते हैं हमें इस बात का ध्यान देना चाहिए जहां पर रफनेस है, जैसे कि नाक के आसपास बहुत ज़्यादा रफनेस होती है, यहाँ पर आपको ज़रूर करना चाहिए। बहुत लोगों के फॉरहेड के ऊपर होती है, वहां पर भी आपको करना चाहिए। और ये एक ऐसा स्क्रब है, ब्लीच है, जिसको आप पूरी बॉडी पे लगा सकते हैं। इसको आप बच्चों को भी लगा सकते हैं। बहुत पेरेंट्स के क्वेश्चंस आते हैं, बहुत ज़्यादा वरी होते हैं आजकल, कह रहे हैं कि भैया नीचे से खेल के आते हैं बच्चे, बहुत काले पीले होके आते हैं, तो उनके ऊपर आप इसको ज़रूर करिए। आप बच्चों के ऊपर भी कर सकते हैं। और उसके बाद आपको इसको क्या करना है, देखिए जैसे मैं पोंछ रही हूँ, इसी स्टेप में ही आपको अपने चेहरे के ऊपर इतना ज़्यादा क्लीनिंग नजर आएगा। देखिए मैं ये बोलूंगी ये वाले स्टेप को ना आप वीक में 2 से 3 बार कर लो। आगे का जो फेशियल मैं आपको बता रही हूँ वो आप वीक में 2 बार करिए। scrubbing आप 3 बार कर सकते हैं। और जो फर्स्ट वाला स्टेप मैंने आपको बताया है वो आपको रोज करना है। रोज मतलब 2-2 3-3 टाइम भी अगर कर लेते हैं तो आप अपने चेहरे को बहुत बढ़िया वाला नरिशमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं दोस्तों। अब हम करते हैं तीसरी चीज जो कि है हमारी आज की anti aging cream. ये wrinkles के ऊपर काम करेगी, फाइन लाइंस के ऊपर काम करेगी। तो इसको बनाने का मेथड है क्या, बहुत सिंपल। हमने लेना है आधा गिलास पानी और उसको बॉईल करना है, ठीक है। अब जब ये बॉइलिंग हो रहा है उस टाइम पे हमें इसमें डालना है 1 चम्मच चावल का आटा, ठीक है। राइस फ्लावर जो होता है ना वो आपको डालना है। पका हुआ चावल यहाँ पे मैं नहीं ले रही हूँ, मैं सीधा आपको क्रीम बनाना सिखा रही हूँ। बहुत ईजी है दोस्तों, इसको बनाना बहुत ईजी है। देखिए जो चावल में प्रॉपर्टीज होती है ना वो एजिंग के साइन को कम करने की होती है। आपने देखा है चाइनीज कोरियन जो वुमेन होती है उनकी स्किन इतनी ज्यादा स्मूथ ग्लास शाइन हो रही होती है यार। तो उनके लिए क्या है, वो ज्यादातर चावल को अपने स्किन के ऊपर जरूर ऐड करती हैं। अपने ब्यूटी के रेगुलर उनके जो ब्यूटी के सीक्रेट्स रहते हैं ना उसमें चावल ही मेन होता है। चावल वो चाहे वो पानी के फॉर्म में ले चाहे किसी भी फॉर्म में ले। तो इस तरह से 5 मिनट पकाने के बाद में आपकी क्रीम ना इस तरह से बन के तैयार हो जाएगी। इसको आपको ट्रांसफर कर लेना है। मेरा गला थोड़ा सा हैवी लग रहा होगा आपको, सॉरी है उसके लिए क्योंकि मेरी तबीयत खराब थी, आप लोग को मालूम है, लेकिन आप लोग के मैसेजेस आए, मुझे बहुत अच्छा लगा दोस्तों। लाइक तो बनता है इसके ऊपर। अब देखिए हमने उसको ट्रांसफर कर लिया क्रीम को एक अलग बाउल में और उसमें अब मैंने डालना है 1 चम्मच आपको भर के एलोवेरा जेल। मार्केट वाला लीजिएगा क्योंकि ये क्रीम मैं ये बोलूंगी आप इसको एक हफ्ते के लिए बना के आराम से रख सकते हैं। तो क्योंकि हम लोग के पास कोई प्रिजर्वेटिव होता नहीं है तो हम इसमें एलोवेरा जो ले रहे हैं वो हम ले रहे हैं मार्केट वाला, क्योंकि उसमें है प्रिजर्वेटिव, तो ये हमारी क्रीम को खराब नहीं होने देगा। कितनी अच्छी अच्छी बातें मैं करनी है ना।
अपनी भैणा नाल मैं ਐਵੇਂ ਗੱਲਾਂ ਮਾਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ। अब क्या करना है, अब हमने इसको जब ठंडा हो गया, अब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया, तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा, मतलब हाफ स्पून आप इसमें बीट रूट का पल्प डाल लो। बीट रूट के पल्प में भी विटामिन सी होता है और ये पिंकिश ग्लो देगा हमारे चेहरे को। विटामिन सी से भरपूर होता है बीट रूट और हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। बहुत गुलाबी गुलाबी निखार आएगा जी आपको अपने चेहरे पर करने के बाद इस फेशियल की क्रीम को, ठीक है। अब हम इसमें क्या डालेंगे, हम इसमें डालेंगे असेंशियल ऑयल। असेंशियल ऑयल में मेरे पास मैंने अभी लेवेंडर लिया हुआ है, आप इसमें विटामिन ई भी डाल सकते हैं, आप इसमें आलमंड ऑयल भी डाल सकते हैं, आप विटामिन सी सॉरी इसमें ऑयल भी डाल सकते हैं। तो बहुत सारे ऑयल हैं जो हमारी स्किन के लिए, लेकिन यहाँ पे कोकोनट ऑयल प्लीज मत ऐड करिएगा। वर्जिन वाला भी मैं यहाँ पे मना करूंगी आपको, क्योंकि हमने इसको बना के रखना है फ्रिज में और वर्जिन ऑयल जो है वो जम जाएगा, तो ये बड़ा अजीब सा लगेगा क्रीम आपको अपने फेस पे लगाने के लिए। ये wrinkles को खत्म करेगी, फाइन लाइंस को खत्म करेगी, आपकी स्किन को बहुत बढ़िया से टाइटन ब्राइटन करेगी। जब आप इस क्रीम को अपने फेस पे लगाएंगे इतनी स्मूथ लगेगा आपको अपना चेहरा, इतना ज्यादा स्मूथ लगेगा, आपको लगेगा लिटरली कि यार ये मतलब इतनी अच्छी खुशबू आएगी, क्योंकि हम इसमें ऑयल जो मिलाए हैं, मैंने जो लेवेंडर इसमें मिलाया है वो हमारी स्किन को, हमारे दिमाग को ठंडा करता है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अब आपको करनी है जी मसाज। जैसे जैसे मैं कर रही हूँ सेम वैसे ही मसाज करनी है। मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया ताकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो, आप लोग बोर ना हो और पूरा वीडियो देखें। देखिए कोई भी वीडियो मैं बनाती हूँ ना, उसमें मैं बीच बीच में बहुत सारे स्टेप्स ऐसे बताती हूँ जो कि आपको रेगुलर करने चाहिए, बस इसीलिए मैं बोलती हूँ पूरा वीडियो देखिए। तो ये फुल वीडियो देखिए, इसमें मैं आपको बता रही हूँ मसाजिंग के स्टेप्स। जो एजिंग के मसाजिंग स्टेप्स होते हैं ना वो बहुत ज़रूरी होते हैं। और जब हम एजिंग का कोई क्रीम लगा रहे हैं दोस्तों तो मसाज कंपलसरी होती है, आपको बहुत ध्यान से उस मसाज को देखना चाहिए, जैसे मैं कर रही हूँ। मैं कभी भी कोई रेमेडी करती हूँ उस करने में मेरे को कम से कम आधा घंटा जाता है, क्योंकि मैं बहुत आराम से धीरे धीरे अपने चेहरे को पॉलिशिंग करती हूँ, स्क्रब करती हूँ, मसाज करती हूँ, क्योंकि मैं जो भी रेमेडी लगाती हूँ मैं चाहती हूँ उसका पूरा बेनिफिट मेरे को मिले, ठीक है। तो जैसे मैं कर रही हूँ, आप टाइम दे के इसको करिए, हो सके तो रात को सोने जाने से आधा घंटा पहले करिए ताकि इसके बाद आप सो जाए, ऐसा है, क्योंकि उसके बाद आपकी स्किन एकदम कूल डाउन हो जाएगी, काम हो जाएगी, एकदम रिलैक्स हो जाएगी, तो आपको इसका बेनिफिट नेक्स्ट डे मॉर्निंग में बहुत अच्छा मिलेगा। तो ये सारे के सारे स्टेप, जैसे कि मैं आंखों के ऊपर कर रही हूँ, नाक के पास में कर रही हूँ, लिप्स के पास में कर रही हूँ, ये सब हमारे एजिंग साइन होते हैं। आंखों के पास में फाइन लाइन ज्यादा आती हैं, लिप्स के पास फाइन लाइन ज्यादा आती हैं। अब आपको क्या करना है, अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना यार प्लीज, हाँ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। बहुत कम आपके आ रहे हैं जी मेरे को लाइक्स, हाँ मैं पहले बता दूं व्यूज बहुत अच्छे आ रहे हैं, लेकिन आप लोग कहीं ना कहीं मुझे लाइक करना भूल जाते हैं स्टार्टिंग पर ही, ठीक है। तो ये कर दीजिए। आप देखिए मैं किस तरह से लिप्स के ऊपर की हूँ, बस ऐसे ही आपको करना है और पूरे हाथों की हेल्प से। ये मत सोचिए कि गंदा हो रहा है या क्या हो रहा है, गिरने दीजिए। अगर आपका पेस्ट नीचे गिर रहा है गिरने दीजिए, लेकिन आप इस बात पे ध्यान रखिए कि आपने इतनी मेहनत से ये जो रेमेडी बनाई है इसका पूरा बेनिफिट आपको मिले। रिलैक्स होके करिए, हो तो कोई सॉफ्ट सा म्यूजिक लगा लीजिए। जब आप इस रेमेडी को कर रहे हैं आप सॉफ्ट कोई म्यूजिक लगा लीजिए कि आपका जो दिमाग है एकदम कूल डाउन हो जाए।
मैंने कम से कम 12 मिनट की मसाज ली थी। अच्छा, ये ऐसा है, बहुत लोग पूछते हैं मैम हाथों पैरों के लिए भी बता दो, तो ये वाली क्रीम को आप हाथों पैरों पे भी लगा सकते हैं। बहुत अच्छी क्रीम बनी है, बहुत अच्छा वर्क करेगी, ठीक है। तो इसको आप हाथों पैरों पे भी लगा सकते हैं। अब हमें क्या करना है, हमें जो बचा हुआ पेस्ट है जिस तरह से ये है, इसको एज ए face pack अपने फेस पे लगाना है, क्योंकि इसके बाद में ये आपकी स्किन को अब टाइट करेगा। कैसे? ये ड्राई होगा, चावल जब ड्राई होता है तो खिंचेगा, ठीक है। तो उस खिंचने के टाइम पर आपको अपने मुंह को चलाना नहीं है, बोलना नहीं है, कुछ हिलना मिलना नहीं है, इस बात का आपको ध्यान देना है, नहीं तो फिर फाइन लाइन्स wrinkles के आने के चांसेस रहेंगे। अब इसको आपको सुखाना है। सुखाने में कम से कम पंद्रह बीस, बीस मिनट जाएंगे। सबके घर का अलग अलग जैसे रहता है, मेरे यहाँ पे मैं जैसे फैन अगर चला लूंगी तो वो जल्दी सूख जाएगा। तो मैं मिलती हूँ आपको इसके सूखने के बाद में। तो ये देखिए इस तरह से। अब हमें क्या करना है, गीले कपड़े से हमें पोंछना है, सूखा कपड़ा नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी वो सूखा है। हल्का सा गीला कपड़ा लीजिए ताकि आराम से आप इसको निकाल सकें। खींचना नहीं चाहिए बिल्कुल भी दोस्तों, इस बात का आपको ध्यान देना है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा कितनी बढ़िया वाली रेमेडी है। तो जाने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करूंगी कि मेरे इन रेमेडीज को, मेरे इस चैनल को अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर करिए। देखिए आप लोग, मैं हूँ, आप लोग हैं, हमारी एक फैमिली ऑलरेडी बन चुकी है, लेकिन अच्छा हो जितना ज़्यादा आगे स्प्रेड करेगा उतना अच्छा रहेगा, उतनी बड़ी हमारी फैमिली होगी। तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए, इतना तो हक मेरा बनता है आप लोगों के ऊपर, इतने अच्छे अच्छे रेमेडीज़ मैं आपके लिए लेके आती हूँ। इसके बाद में मैंने सिंपल पानी से भी पोंछा है, फेस के ऊपर कुछ नहीं है और आप मेरे चेहरे को देख सकते हैं कितने बढ़िया से लग रहा है। यही रिजल्ट आपके ऊपर भी आएगा। बस आपको क्या करना है दोस्तों, आपको रेगुलर करना है। आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर भी, वहाँ पे मैं छोटी-छोटी रील्स लेके आती हूँ जो कि एक-एक मिनट की होती है, आपको जल्दी से समझ में भी आएगा। Bye bye, take care.